Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम लेकर आए हैं पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, नमस्ते। तो देखिए, हम ये लेकर आए हैं आपके लिए पाँच मिनट में बनने वाला झटपट और टेस्टी, सुपर टेस्टी नाश्ता। और आप इजीली बना सकते हैं। केवल एक कप आप रवा लीजिए सूजी और उससे आप फटाफट ये नाश्ता तैयार कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने जो है सामग्री ले लिया है। तो यहाँ पर ये सारी सामग्री देखिए, हमने एक कप सूजी और दही, बेसन, राई, यहाँ पर ये हमने जो है सोडा लिया हुआ खाने वाला, अदरक है बारीक कटा हुआ, बारीक मिर्चा कटा हुआ है, धनिया है, करी पत्ता है। अब चलिए इसको हम एक मिक्सिंग बाउल ले लेते हैं। इसमें हम डालेंगे ये सूजी। एक कप हमने सूजी लिया है बारीक वाला, आप जो भी लेना चाहें ले सकते हैं। और इसमें देखिए हम केवल दो चम्मच हमने ये बेसन लिया है चना का। और इसमें देखिए हमने आधा कप केवल दही का यूज किया है, आप चाहें तो और भी ले सकते हैं। इसमें अगर खट्टी दही हो तो ज़्यादा ही टेस्ट आता है। इसके बाद देखिए इसमें हम अदरक ये बारीक कटे हुए डालेंगे और हरी मिर्च हम ये बारीक कटे हुए डाल देंगे। और इसमें हम देखिए ये सारी सामग्री सामग्री हम एक साथ इसमें ले लेते हैं पहले। और ये स्वादानुसार आप नमक ले लीजिए। देखिए ये स्वादानुसार नमक लेकर के आप इसे मिक्स कीजिए। और देखिए मिक्स करने के लिए अब इसमें हम डालेंगे पानी को। तो यहाँ पर हमने एक कप पानी लिया है, इसमें थोड़ा सा हमने बचा लिया है। और क्योंकि हम इसे पहले मिक्स करेंगे उसके बाद हम पानी को ऐड करते जाएंगे। तो पहले इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं कि इसमें लम्स न रहें। तो फ्रेंड देखिए इसे अच्छी तरीके से हमने ये फेंट लिया है। अब यहाँ पर जो हमारा बचा हुआ पानी था ना, उसको देखिए दही वाले कप में हम डालेंगे और ये अच्छी तरीके से इसमें हम सारा पानी इसमें गोल करके डाल देंगे। देखिए एक कप हमने इसमें पानी को ऐड किया है, एक कप सूजी है तो हमने एक कप इसमें पानी ऐड किया है। आपको जिस तरीके से अगर लगे कि आपका घोल जो है बैटर ठीक दिख रहा हो तो उसमें आप और पानी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरीके से इसे ढक करके रख दीजिए। अब तब तक इसका हम तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने पैन ले लिया है, उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। देखिए हम ऑयल इसमें केवल एक चम्मच लीजिए, आप जो भी cooking ऑयल खाते हो आप उसे ले लीजिए। जब ये गरम जाए ना तो इसमें राई और करी पत्ता का हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर राई हमने डाल दिया है और यहाँ पर देखिए ये करी पत्ता। गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद। अब हम ये तड़का जो है अपने बैटर में डाल देंगे। यहाँ पर देखिए ये तड़का हम इसमें डाल देते हैं।
यहाँ पर हम तड़का इसमें डाल देते हैं और ये देखिए सोडा, जो हमने खाने वाला सोडा है उसको डाला है। आप चाहें तो इसमें जो है इनो डाल सकते हैं और सोडा भी यूज कर सकते हैं। इससे देखिए लास्ट में आप सोडा को डालिएगा, नहीं तो ये बबल्स जो है पहले ही उड़ जाते हैं और जो है आपका जो है नाश्ता स्पंजी नहीं बनेगा। और इसमें थोड़ा सा हमने ये लास्ट में धनिया पत्ती को ऐड किया है और इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद अब यहाँ फ्रेंड्स हम लेंगे एक थाली को। देखिए हमारा बैटर बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो चुका है। अब इसको हम एक साइड रखेंगे। देखिए इसे हम पाँच मिनट तक जो है रख दिए थे तो ये थोड़ा थिक हो गया था, तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है। तीन से चार चम्मच हमने इसमें पानी ऐड किया। अब हमारा बैटर देखिए एकदम बहुत ही बढ़िया सा ये बन करके तैयार हो चुका है। अब यहाँ इसे हम एक साइड रख देते हैं। देखिए जब आप भी बनाएं तो इसे दस मिनट रेस्ट के लिए ज़रूर रखिएगा। और देखिए यहाँ पर हम एक ऐसे आप गहरी थाली हो, प्लेट हो, कोई भी चीज़ आपके पास जो भी कंटेनर, घर का बर्तन हो, उसमें आप ले करके अच्छी तरीके से तेल को ग्रीस कर लीजिएगा। अच्छी तरीके से आप ऑयल को लगा लेंगे। लगाने के बाद देखिए अब इसमें हम क्या करेंगे कि सारे बैटर को इसमें हम अब ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम अपने बैटर जो है इसमें ऐड कर देते हैं, सारे हम डाल देंगे। तो देखिए हमने इसमें ऐड कर दिया है और ऐसे हम कर देंगे तो एक बराबर से ये हो जाएगा। जब आपका एक बराबर से हो जाए तो आप बर, बार जो पिसी हुई लाल मिर्च है ना उसको हल्का सा इस पर स्प्रिंकल कर देंगे। तो आप हम इस तरीके से देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी बहुत ही चटपटा सा लगता है। तो यहाँ पर हमने ये थोड़ी सी लाल मिर्च को, आप चाहें अगर तीखा नहीं खाते तो काश्मीरी मिर्च डाल दीजिएगा। और यहाँ पर हमने जो है थोड़ा सा धनिया पत्ती जो है लास्ट में इसके ऊपर ऐड कर दिया है। अब देखिए हमारा ये एकदम बढ़िया से बैटर तैयार हो चुका है। हमने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। अब देखिए यहाँ हम इसके ढक्कन को हटाते हैं। वाह, पानी एकदम अच्छी तरीके से गर्म हो रहा है। तो चलिए इसमें हम अब अपने इस प्लेट को रख देते हैं। तो देखिए काफ़ी गर्म है, इसे बहुत ही संभल कर रखना होगा। बाद हम ढक्कन को लगा देते हैं। देखिए सेफ्टी के साथ आपको काम करना चाहिए, हाथ वगैरह बचा लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसे आप जो है मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच मिनट ढक करके इसी तरह तरीके से आप पकने दीजिए। इसके बाद हम पाँच मिनट बाद चेक कर लेते हैं, देखते हैं कि हमारा कैसा हुआ। वाह, एकदम देखिए फूल गया, एकदम पूरी थाली के ऊपर आ चुका है ये। पहले हम चाकू से इसको चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम डालते हैं, एकदम चाकू देखिए साफ निकला है, यहाँ भी थोड़ा सा भी लग रहा है। तो अभी दो तीन मिनट के लिए हम इसे और रख देते हैं। तो इसके बाद जो है ढक देंगे और दो तीन मिनट और इसे हम पकने देंगे। टोटल यहाँ पर सेवन मिनट लगे हैं। अब देखिए ये सेवन मिनट बाद देखिए हमारा ये एकदम पक करके लग रहा है कि एकदम तैयार हो चुका है। चलिए चेक कर लेते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पर चाकू हमारा एकदम साफ निकला है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देते हैं। और इसके बाद देखिए हम निकाल लेते हैं और इसे चाकू से इस तरीके से कट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसे ठंडा होने के बाद ही आप कट कीजिएगा। इसे देखिए नारियल की चटनी के साथ, मूंगफली की चटनी के साथ या भुने हुए हरी मिर्च के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से आपको कट लगा लेना है। आप जिस तरीके से भी कट लगाना चाहें आप उस तरीके से कट इसमें लगा लीजिए और इसे आप जो है चटनी के साथ सर्व कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर एक स्पून ले लिया है फोक वाला। अब इसको हम ऐसे नीचे से ऐसे स्पून को डालेंगे और देखिए ईजली देखिए एकदम ये निकल गया और कितना टेस्टी और स्पंजी सा ये बन करके फ्रेंड नाश्ता तैयार है। इस हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मूंगफली और नारियल की चटनी का लिंक दे दिया है, उससे भी आप जाकर बना सकते हैं, देख सकते हैं। तो फ्रेंड देखिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता है, बनाइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।